नमस्कार दोस्तों, सामाजिक कार्यकर्ता teesta setalvad को गुजरात एटीएस की टीम ने हिरासत में ले लिया है। उन्हें मुंबई के सांताक्रूज पुलिस स्टेशन में पेश करने के बाद एटीएस अहमदाबाद लेकर रवाना हो चुकी है। सीतलवाड़ के खिलाफ एटीएस को एक्शन ऐसे महत्वपूर्ण घटनाक्रम के बाद आया है जब एक दिन पहले गुजरात दंगा 2002 मामले में सुप्रीम कोर्ट ने जाकिया जाफरी की याचिका खारिज की और teesta setalvad के एनजीओ की जांच की। इसके बाद शनिवार सुबह होम मिनिस्टर अमित शाह ने एक इंटरव्यू में कहा कि सीतलवाड़ अपने एनजीओ की मदद से गुजरात दंगों के बारे में आधारहीन जानकारी दे रही हैं। तो आइए समझते हैं कि teesta setalvad kaun hai, जिनके नाम की चर्चा अचानक शुरू हो गई है।
Big development has taken place in Mumbai uh, a day after a Supreme Court judgment. Uh, now, uh, action has been taken against activist Teesta Setalvad. She's been
सामाजिक कार्यकर्ता teesta setalvad को गुजरात एटीएस की टीम ने हिरासत में ले लिया है। उन्हें मुंबई के सांताक्रूज पुलिस स्टेशन में पेश करने के बाद एटीएस अहमदाबाद लेकर रवाना हो चुकी है।
teesta setalvad को एटीएस द्वारा हिरासत में लेने का मामला उस घटना से संबंधित है जिसे 2002 में हुई गुजरात के गुलबर्ग सोसाइटी की घटना के रूप में जाना जाता है, जिसमें एक ट्रेन के डिब्बे में आग लगने से कांग्रेस के पूर्व सांसद एहसान जाफरी सहित अड़सठ लोग मारे गए थे। इस घटना के 10 साल बाद 2012 में सुप्रीम कोर्ट द्वारा गठित एसआईटी की रिपोर्ट ने गुलबर्ग सोसाइटी मामले में अभियोजन योग्य सबूत नहीं का हवाला देते हुए नरेंद्र मोदी समेत कई राजनेताओं और अधिकारियों को दोषमुक्त कर दिया था, जिसके खिलाफ एहसान जाफरी की पत्नी जाकिया जाफरी ने सुप्रीम कोर्ट में याचिका डाली थी। Teesta Setalvad citizen for justice and peace NGO की सेक्रेटरी हैं, जो 2002 के गुजरात दंगों के पीड़ितों की वकालत करने के लिए बनाई गई एक संस्था है। ये संस्था को पेटिशनर है, जो 2002 के गुजरात दंगों में शामिल होने का दावा करके नरेंद्र मोदी और कई दूसरे पॉलिटिशियंस और सरकारी अधिकारियों के खिलाफ आपराधिक मुकदमा चलाने की मांग कर रही है। 24 जून 2022 को सुप्रीम कोर्ट ने गुजरात दंगों के मामले में नरेंद्र मोदी को दी गई एसआईटी द्वारा क्लीन चिट को बरकरार रखते हुए कहा कि सोशल एक्टिविस्ट teesta setalvad ने याचिकाकर्ता जाकिया जाफरी की भावनाओं का शोषण गलत उद्देश्यों के लिए किया है, इसके लिए उनके खिलाफ और जांच की जरूरत है। तीस्ता और उनके पति जावेद आनंद के खिलाफ आरोप है कि उन्होंने 2002 से बड़े लेवल पर मनी कलेक्शन करके दंगा पीड़ितों के नाम पर 6 करोड़ रुपए से 7 करोड़ रुपए तक की धनराशि एकत्र करके धोखाधड़ी को अंजाम दिया है। अदालत में यह आरोप लगाया गया था कि दान के माध्यम से जुटाए गए इन फंडों को इस कपल द्वारा शराब और अपने शौक मौज पर खर्च किया गया है। तीस्ता के खिलाफ एक और आरोप यह है कि उन्होंने फॉरेन करेंसी लॉ को तोड़ा है और 2009 में यूएस के फोर्ड फाउंडेशन द्वारा अपने एनजीओ को दिए गए डोनेशन का गलत इस्तेमाल किया। गुजरात एटीएस ने teesta setalvad के खिलाफ मुंबई स्थित सांताक्रूज थाने में एफआईआर दर्ज कराई है, जिसमें उन पर आईपीसी की धारा चार सौ अड़सठ और चार सौ इकहत्तर के तहत जालसाजी का आरोप लगाया गया है। एटीएस अधिकारी जैस्मिन रोजिया ने कहा है कि teesta setalvad को सांताक्रूज पुलिस स्टेशन ले जाया गया है। पूरी प्रक्रिया होने के बाद उन्हें अहमदाबाद शहर के पुलिस थाने ले जाया जाएगा। एटीएस अधिकारी के मुताबिक उन्हें अभी गिरफ्तार नहीं किया गया है, केवल हिरासत में लिया गया है। इन्फॉर्मेशन अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।